अस्सलामुअलैकुम। वर्चुअल यूनिवर्सिटी ने Fall2021 semester की जो फ़ीस है, semester fee का अनाउंसमेंट कर दी है। तो इसको किस तरह से Installment में बनाएंगे और कौन से स्टूडेंट्स को ये फ़ीस पे करनी पड़ेगी, ये तमाम क्वेश्चन आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो मेरे channel को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पे क्लिक करें। सबसे पहले हम नोटिफिकेशन देखते हैं जो कि यूनिवर्सिटी की तरफ से आया है जी। तो फ़ी वोचर आप सब लोगों का ये शो हो गया है। तो ये किन किन स्टूडेंट्स को पे करनी पड़ेगी, तमाम जो स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो फर्स्ट semester के हों चाहे वो किसी भी semester के हों, तो ये जो फ़ी वोचर होता है semester fee का, वो सबको शो होता है। ये हर स्टूडेंट का डिफरेंट होगा आपकी डिग्री प्रोग्राम के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर एक मास्टर्स का स्टूडेंट है, अगर उसका थर्ड semester है तो उसकी फ़ीस कुछ और आएगी, और जो अगर सेकंड semester का है तो उसकी फ़ीस कुछ और आएगी। ये डिपेंड करता है आपके डिग्री प्रोग्राम पे और आपकी कोर्स सिलेक्शन में। अगर आपने एक semester में ज़्यादा सब्जेक्ट चूज़ किए हैं तो उस लिहाज से फिर आपके फ़ीस भी आपकी ज़्यादा होगी। जो फर्स्ट semester के स्टूडेंट्स हैं उन्होंने एडमिशन फ़ीस सिर्फ पे की थी, अब ये उनकी semester fee है, तो ये भी तमाम स्टूडेंट्स को पे करनी लाजमी है। अब इसके हम लोग आपने अपने LMS पे लॉगिन करना है, अकाउंट बुक में जाना है और ये, ये सारा कुछ करना है। अब हमने ये बताना है कि हमने Installments कैसे करनी है। चलें जी, चलते हैं हम Installment पे। सबसे पहले आपने LMS को लॉगिन करना है और थ्री लाइंस पे क्लिक करना है और अकाउंट बुक के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपका अकाउंट बुक ओपन हो जाएगा। वहाँ पे अपने स्क्रॉल डाउन करके एंड पे आना है तो आपकी इस semester की जो फ़ीस है वो शो हो जाएगी। यहाँ पे जो थ्री लाइंस बनी हुई हैं इस पे क्लिक करें, ये तभी आपकी Installment के लिए शो होंगी। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक स्क्रीन शो होगी जिसमें टू और थ्री Installments का ऑप्शन आएगा। हमने थ्री करनी है तो थ्री पे क्लिक करें। यहाँ पे उसकी डिटेल आएगी कि आपने कब तक फ़ीस पे करनी है और इसको कन्वर्ट टू Installment पे क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे थोड़ा सा टाइम लेंगे और आपकी जो फ़ीस है वो इक्वल Installments में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। इसकी स्क्रॉल डाउन करें नीचे और देखें आपकी जो फ़ीस है इसकी थ्री इक्वल, पहली जो दो Installments हैं वो ज़्यादा होती हैं, एंड वाली कम होगी Installment, ठीक है। तो आपकी Installment हो गई। ये एक फ़ीस के थ्री Installments हो गई हैं। पिछले semester में पहले मैक्सिमम जो Installments थी वो फाइव हुआ करती थी, पर इस semester में जो मैक्सिमम Installments हैं वो थ्री होंगी। तो ये आपको एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल अगर आप Installment करवाना चाहते हैं तो इसको अपनी Installments को में कन्वर्ट करें, ठीक है। तो बाकी वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इसको लाइक कीजिएगा और मेरे channel को सब्सक्राइब करें।